ओके दोस्तों, क्या आप भी चाहते हो कुछ इस तरह का happy new ईयर वाला स्टेटस वीडियो क्रिएट करना? तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को सिखाऊंगा इस तरह का happy new ईयर वाला स्टेटस वीडियो कैसे आपको क्रिएट करना है। दोस्तों इस तरह का happy new ईयर वाला स्टेटस वीडियो क्रिएट करने के लिए आपको दोस्तों काइनमास्टर ऐप का ज़रूरत पड़ेगा। और दोस्तों काइनमास्टर ऐप का लिंक मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। अगर दोस्तों आप लोग मुझसे वीडियो क्रिएट करवाना चाहते हो तो दोस्तों मुझे कमेंट या Instagram पर मैसेज जरूर करना। तो दोस्तों सिंपली से आपको काइनमास्टर ऐप आपको डाउनलोड करके ओपन करना है। ओपन करने के बाद दोस्तों आपको सिंपली से इस क्रिएट में क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों आपको one S two one S select करना है। नीचे आपको दोस्तों फिल स्क्रीन करके फोटो का जो ड्यूरेशन है दोस्तों आपको फोर सेकेंड रख के आपको नेक्स्ट करना है। नेक्स्ट करने के बाद आपको मीडिया ऑप्शन में जाके कम से कम दोस्तों आपको दस से बारह फोटो ऐड करना है। दोस्तों फोटो ऐड करने के बाद आपको आ जाना है स्टार्टिंग पोजीशन में और दोस्तों फोटो को मिडिल में जो प्लस वाला आइकन है इसमें क्लिक करना है। और दोस्तों यहाँ पर आपको दो ट्रांजैक्शन इफेक्ट आपको ऐड करना है। दोस्तों आपको लव वेब ट्रांजैक्शन और गोल्डन लाइट आपको ट्रांजैक्शन इफेक्ट ऐड करना है। तो दोस्तों पहले आपको लव वेब सेलेक्ट करना है और दूसरे प्लस वाला आइकन में दोस्तों आपको गोल्डन वेब सेलेक्ट करना है। दोस्तों गोल्डन वेब वन नंबर। तो दोस्तों इसी तरह दोस्तों आपको टू नंबर आपको लव वेब सेलेक्ट करना है और दोस्तों आपको टू नंबर गोल्डन वेब। इसी तरह दोस्तों आपको एक एक करके सभी प्लस वाला आइकन में आपको ए वाला इफेक्ट ऐड कर लेना है। तो दोस्तों मैं करीब सभी फोटो में ए वाला ट्रांजैक्शन इफेक्ट जो ऐड कर लिया हूँ। ऐड करने के बाद दोस्तों आपको जो स्टार्टिंग पोजीशन है इसका लेंथ आपको थोड़ा इस तरह से कमा लेना है और एंड पोजीशन का जो फोटो है दोस्तों आपको लगभग थर्टी सेकेंड रख के आपको राइट साइड आपको कैंची वाला ऑप्शन में जाके इसको ट्रिम कर लेना है। इसको ट्रिम करने के बाद आपको इस एरो में जाना है और दोस्तों आपको ये वाला वीडियो सेव कर लेना है। दोस्तों वीडियो को सेव हो जाने के बाद आपको बैक आना है। बैक आने के बाद दोस्तों ट्रांजैक्शन इफेक्ट में क्लिक करके इसको चेंज करके आपको फंड ट्रांजैक्शन में आना है और दोस्तों जो थर्ड नंबर मेनी करलेस है दोस्तों आपको इसको सिलेक्ट करना है। तो दोस्तों यहाँ पर मैं सभी फोटो में ट्रांजैक्शन इफेक्ट जो चेंज कर लिया हूँ। उसके बाद दोस्तों आपको फिर से इस एरो में जाके दोस्तों और एक चीज़ आपको करना है जो कि दोस्तों फोटो में क्लिक करके इसका जो विग्नेट है आपको दोस्तों एक एक करके आपको विग्नेट ऑन करने के बाद आपको इस एरो में जाके उसके बाद दोस्तों आपको वाला वीडियो सेव करना है। तो दोस्तों मैं करीब वीडियो को सेव कर लिया हूँ विग्नेट ऑन करके। उसके बाद आपको बैक आ जाना है। उसके बाद दोस्तों आपको क्रिएट में क्लिक करके सिक्सटीन टू नाइन सेलेक्ट करना है। उसके बाद आपको नेक्स्ट करना है। उसके बाद दोस्तों आपको मीडिया ऑप्शन में जाके आपको विग्नेट ऑन किया हुआ वीडियो आपको ऐड करना है। तो दोस्तों इस वीडियो को मैंने विग्नेट ऑन करके सेव किया था। तो दोस्तों आपको ये वीडियो ऐड करने के बाद वीडियो में क्लिक करके पेन जूम के ऑप्शन में जाकर डबल लाइन में इक्वल करना है और दोस्तों वीडियो के मिडिल में दो बार इस तरह से आपको टैप करना है। तो दोस्तों आपका वीडियो फ्रेम में कुछ इस तरह से आपको एडजस्टमेंट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों आपको लेयर ऑप्शन में जाके इफेक्ट ऑप्शन सेलेक्ट करना है। बेसिक इफेक्ट में आके आपको ब्लर वाला इफेक्ट लेके आपको दोस्तों वीडियो के चार और कुछ इस तरह से ब्लर करना है। सेटिंग ऑप्शन में जाके आपको लेंथ थ्री रखना है और इसका लेंथ आपको वीडियो का एंड पोजीशन आपको ले चले जाना है। स्टार्टिंग पोजीशन में आके लेयर ऑप्शन में जाना है। मीडिया ऑप्शन सेलेक्ट करके आपको न्यू ईयर वाला टेम्पलेट वीडियो ऐड करना है।
दोस्तों आपको ब्लैक स्क्रीन टेम्पलेट वीडियो आपको कैसे डाउनलोड करना है आपको वीडियो का डिस्क्रिप्शन पे लिंक मिल जाएगा। तो सिंपली से दोस्तों आपको न्यू वाला टेम्पलेट वीडियो में क्लिक करके इसका म्यूजिक पहले म्यूट करना है। उसके बाद आपको फिल स्क्रीन करके नीचे आपको मिलेगा ब्लेंडिंग ऑप्शन और आपको स्क्रीन करके ओके कर लेना है। यहाँ पर जो दोस्तों जो आपको फ्रेम दिख रहा है दोस्तों इस फ्रेम के ऊपर आपको पहले वाला सेव किया हुआ वीडियो आपको ऐड करना है। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने वीडियो को ले लिया हूँ। लेने के लेने के बाद दोस्तों आपको कुछ इस तरह से थोड़ा रोटेट करना है। और दोस्तों यहाँ पर आपको जो सेकंड फ्रेम दिख रहा है दोस्तों बड़ा फ्रेम के नीचे, उस फ्रेम के अंदर दोस्तों आपको ये वाला वीडियो को अच्छे से आपको दोस्तों एडजस्टमेंट करके आपको दोस्तों इस फ्रेम के ऊपर आपको बैठना है। अगर दोस्तों आपका साइज वीडियो का बड़ा हो रहा है तो दोस्तों आपको क्या करना है, आपको नीचे क्रॉपिंग ऑप्शन में जाके इसका साइज़ आपको थोड़ा छोटा करके आपको एडिटिंग कर लेना है कुछ इस तरह से। इतना दूर करने के बाद थ्री डॉट में जाके इसको सेंड टू बैकवर्ड कर लेना है। करने के बाद दोस्तों आपका वीडियो बहुत ही अच्छा आपको दिखने को मिलेगा। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको दो फोटो ऐड करना है। फोटो ऐड करने के लिए लेयर ऑप्शन में जाना है, मीडिया ऑप्शन सेलेक्ट करके आपको एक फ़ोटो पहले आपको लेना है। तो दोस्तों सिंपली से मैंने एक फ़ोटो ऐड कर लिया हूँ और क्रॉपिंग ऑप्शन में जाके इसका मार्क्स ऑन करना है। शेप्स में जाके आपको ये वाला शेप्स ले लेना है। लेने के बाद दोस्तों आपको कुछ इस तरह से फ़ोटो को एडिटिंग करना है और एडिटिंग करने के बाद दोस्तों आप चाहो तो फ़ोटो का लेंथ थोड़ा जूम भी कर सकते हो। इतना दूर कर लेने के बाद दोस्तों एक बार बैक आना है। बैक आने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको जो फ्रेम दिख रहा है दोस्तों इस फ्रेम के ऊपर आपको बहुत ही अच्छे से एडजस्टमेंट करके आपको ये वाला फ़ोटो बैठाना है कुछ इस तरह से। इतना दूर बैठाने के बाद थ्री डॉट में जाके सेंड टू बैकवर्ड करना है और इसका लेंथ वीडियो का एंड पोजीशन तक आपको ले जाना है। इसी तरह दोस्तों आपको क्या करना है और एक फ़ोटो आपको यहाँ पर ऐड कर लेना है। तो दोस्तों देख रहे हो मेरा वीडियो बहुत ही अच्छा ओपी तरह से जो एडिटिंग हो गया है। दोस्तों अगर आपको इस टाइप के वीडियो एडिटिंग करने में कोई भी आपको प्रॉब्लम हो रहा है तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही था। अगर इस वीडियो को पसंद आए तो प्लीज़ दोस्तों लाइक शेयर कमेंट जरूर करना। तो दोस्तों मिलते हैं एक न्यू इंटरेस्टिंग न्यू वीडियो के साथ। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही था।